है यह जो फ्रेंड्स मैं धर्मेश काई स्टार मसीन और टूल्स की दरब से आप सब्सक्राइब करता हूं फ्रेंड्स आज का हमारा यह वीडियो है यह आप देख रहें मेकेनिक के आई चार्जर जे उपर वीडियो है मेकेनिक के चार्जर की पूरी रेंज आप देख रहें है यह हमारा पहला मोडल है 8S यह है 8P ठीक है यह 8M और यह आई चार्जर प्रो मैक्स ठीक है फ्रेंड्स यह सारे चार्जर अलग-अलग है ज्यादा तर यहां पर कंफ्यूजन होती है यह दो चार्जर में 8P और 8S में यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं सारे चार्जर के वोल्ट यहां पर देखिए यह आप देख सकते हैं यह 60 वोल्ट का है यह 8P आई चार्जर 8P 60 वोल्ट ठीक है यह दोनों लुक में सेम है लेकिन इसके दोनों के वोल्ट में डिफरेंट है यहां पर आप देखिए य यह I charger 8 S यह 40-वोल्ट है, यहाँ पर देखिए, आप दोनों में PD पोर्ट दिया गया है, क्यूंकि अभी PD पोर्ट बहुत ही ज़रूरी है, PD पोर्ट के बिना का charger हम अभी नहीं ला रहे हैं, क्युंकि आने वाले time में PD पोर्ट ही जादा चलेंगे, यहाँ पर आप यह देख सकते हैं, यह 50 वोट का है, यहाँ पर देखें यह model i charger 8M, इसमें भी एक Qualcomm दिया गया है, एक PD दिया गया है, और सबसे अच्छा यह वाला है, अगर आपके पास budget है, कुछ problem नहीं है, तो आप यह वाला हम आपको suggest करते हैं, यहाँ पर देखें इसमे 25, 30, 20, यह दोनों 20 वाले हैं, और यहाँ पर जो यह USB है, वो सारी Qualcomm USB है, सारी Qualcomm मींज के सारी Fast USB है, यहाँ पर देखें, आप यह charger में आपको एक ही Qualcomm मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पर दिखें, इसमें एक USB ही Qualcomm है, उसी तरह से यहाँ भी देखें, आप एक USB Qualcomm है, Qualcomm आपक यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके वोल लिखें है, 110, ठीक है, तो यह Max model है, यह काफी पावरफूर है, आई चार्जर 8 Max, तो फ्रेंड्स यह था मेकेनिक के चार्जर, यह हमारे पास full stock में available होते हैं, किसी को wholesale में भी चाहिए, तो वो हमें contact कर सकता है, नीचे description में हमारे नंबर दिये गए हैं, हमारी website भी है, आप हमारी website से भी purchase कर सकते हैं, तो please आप हमारी website विजिट करें, वहाँ पे हम CODB offer करते हैं customer को, तो आप website विजिट करके वहाँ से भी order कर सकते हैं, जो wholesale में लेना चाहते हैं, वो नीचे दिये गए हमारे contact नंबर पे, please जरा सा आप contact की कीजिए, फ्रेंड्स कुछ भी question नहीं हो तो आप हमें comment में डालिए, thank you